Hello friends, this is Faiz and you are watching the Drone Expert YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं, जिससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको ड्रोन्स और इंडियन एयर स्पेस के बारे में बहुत सारी नई इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आज का जो वीडियो है, ये वीडियो है UTM के ऊपर, यानी अनमैन्ड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम, जिसे unmanned aircraft system traffic management भी कहा जाता है। जैसा कि आपको पता है, DGCA ने ऑलरेडी UTM के ऊपर एक फ्रेमवर्क ऑलरेडी बनाया है, जो कि आप डिजिटल स्काई के वेबसाइट पे जाके वहाँ पे आप इसकी कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं। लेकिन मैं इसे वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको वो डॉक्यूमेंट पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, और इसे मैं बहुत सिंपल वे में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में समझाऊंगा कि UTM क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है, हम इसे लाने से ड्रोन्स में क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं और आपको क्या करना पड़ेगा, UTM आने से हमें फ़ायदा क्या होगा, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वाई टू यूज़ UTM, यानी कि ये UTM use करना ज़रूरी क्यों है। ड्रोन्स तो अभी भी उड़ रहे हैं, तो फिर ये नई पॉलिसी लाने की क्या ज़रूरत पड़ रही है, तो इसको समझते हैं। जैसा कि आपको पता है, एयर स्पेस में मैन्ड एयरक्राफ्ट यानी कि हेलीकॉप्टर्स और एरोप्लेन्स पहले से फ्लाई कर रहे हैं, और इनकी जो ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए हर एयरपोर्ट्स में ATC यानी एयर ट्रैफिक Control कंट्रोलर होते हैं, जो कि इनकी ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि जो आपस में ये लोग कोलाइड नहीं करते हैं। अब प्रॉब्लम ये हो गया, जब से ड्रोन इस एयर स्पेस में फ्लाइंग करना शुरू हुआ है, एक नई ट्रैफिक क्रिएट हो गई है। इस ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए UTM यानी अनमैन्ड ट्रैफिक मैनेजमेंट को लाना ज़रूरी है। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो ड्रोन्स हैं ये मैन्ड एयरक्राफ्ट यानी कि हेलीकॉप्टर एरोप्लेन से कोलाइड नहीं करेंगे, और इसके साथ ड्रोन और ड्रोन आपस में भी कोलाइड नहीं करेंगे। अभी जैसा कि आपको अभी तो बहुत कम ड्रोन्स फ्लाई कर रहे हैं एयर स्पेस में, आने वाले टाइम पे ड्रोन का एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। जैसे कि आपको पता है, डिलीवरी में, एग्रीकल्चरल में, मैपिंग में, सर्वेइंग में, बहुत सारी चीज़ों में ये ड्रोन का जो अभी तो जो नंबर्स है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा आगे। तो इस वजह से UTM लाना ज़रूरी हो गया है ताकि इतने सारे ड्रोन्स को कंट्रोल किया जा सके। UTM काम कैसे करता है जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ATC काम कैसे करता है और ATC इन ड्रोन्स को क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। ये जब आप जान लेंगे तब आपको समझ में आएगा कि UTM काम कैसे करेगा।
तो चलिए शुरू करते हैं। एयर स्पेस दो टाइप की होती है, पहला कंट्रोल्ड एयर स्पेस, दूसरा uncontrolled air space. Controlled air space वो एयर स्पेस है जहां पे ATC यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की सुविधा होती है, जैसे कि एयरपोर्ट्स वगैरह। और अनकंट्रोल्ड एयर स्पेस उसे कहते हैं जहां पे ATC की सर्विसेज नहीं होती है। तो ये दो टाइप के एयर स्पेस होते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि ये ATC काम कैसे करता है। इसे समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल का सहारा लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक हेलीकॉप्टर है जिसे पॉइंट ए से, मतलब एयरपोर्ट ए से एयरपोर्ट बी में जाना है। अभी इसकी पूरी प्रोसेस क्या होती है वो मैं आपको समझाने वाला हूँ। सपोज आपको ए से बी में जाना है, लेकिन ए से बी में बी में जाने के लिए और एक एयरपोर्ट बीच में पड़ती है जो कि एयरपोर्ट सी है। तो आइए अब समझते हैं कि ये कैसे कम्युनिकेट करेगा और किस तरह से वो अपने फ्लाइंग करके अपने लोकेशन पे, डेस्टिनेशन पे पहुंचेगा। तो सबसे पहले ये एयरपोर्ट ए पे है, तो सबसे पहले इसे करना ये होगा कि ATC से कम्युनिकेट करेगा रेडियो के थ्रू से कि वो डेस्ट सबसे पहले तो वो फ्लाइट फ्लाइट प्लान फाइल करेगा जहाँ पे वो बताएगा कि, कि वो कहाँ से कहाँ जाना चाहता है। तो अब होगा ये कि सपोज़ वो ए से बी जाने वाला है, तो सबसे पहले वो एयरपोर्ट ए से परमिशन लेगा कि वो बी एयरपोर्ट में जाना चाहता है। तो इससे पहले इसे क्लियरेंस लेना पड़ेगा कि ये जो एयर स्पेस है, जितनी भी एयरपोर्ट्स होती हैं वो सबकी एक रेडियस होती है जहाँ तक कि उनकी सर्विसेज अवेलेबल होती है। जैसे कि आप ये रेडियस देख सकते हैं, इसके जो बाहर होता है वो दूसरे एयरपोर्ट्स के होते हैं या फिर वो अनकंट्रोल्ड एयर स्पेस होते हैं। तो सबकी एक लिमिटेशंस होती है कि उतने तक ही ये लोग आ, उतने जोन के लिए ये ATC टावर अवेलेबल है। तो अब होगा ये कि सबसे पहले ये परमिशन लेगा क्लियरेंस का। अगर ट्रैफिक क्लियर है तो उसे परमिशन मिल जाएगा टेक ऑफ करने के लिए, तो वो टेक ऑफ करेगा एयरपोर्ट ए से। अब जैसे कि बी में जाने के लिए सी के एयरपोर्ट बीच में पड़ रहा है, तो जैसे ही ये ए का जो ATC ATC की बाउंड्री है वो क्रॉस करेगा, उसके बाद उसे सी को कम्युनिकेट करना पड़ेगा क्योंकि वो उसके एयरस्पेस के अंदर होके जाएगा। तो बिना ATC के परमिशन के आप उसके एयरस्पेस के अंदर नहीं आ सकते हैं। इधर आपको वेट करना पड़ेगा, अगर परमिशन नहीं मिलता है तो आपको रूट को डेविएट करके जाना पड़ेगा। तो ये परमिशन लेगा सी से। जब इसे सी से क्लियरेंस मिल जाएगी एयरस्पेस में एंटर करने के लिए तो इस एयरस्पेस में एंटर करेगा। एंटर करने के बाद वो फ्लाई करके चला जाएगा बी में।
बी में अगेन वैसे ही वो कंट्रोल जोन के अंदर जाने से पहले वो ATC से वायर रेडियो परमिशन लेगा कि वो इस एयरबेस में एंटर करना चाहता है, उसकी फ्लाइंग ऑल्टीट्यूड ये है और वो आके लैंड करेगा। तो जैसे ही क्लियरेंस मिलेगी ATC से कि वो आके क्लियर है और क्लियर टू लैंड है, तो वो आके लैंड करेगा। तो ये बिल्कुल मैं बहुत सिंपल वे में आपको समझाया हूँ कि ये काम कैसे करता है। ये बहुत सिंपल स्टेप में ये आपने समझ गया तो आपको सब समझ में आ जाएगा। तो अब प्रॉब्लम ये है कि जो मैंड एयरक्राफ्ट होते हैं वो ATC से वायर रेडियो कम्युनिकेट करते हैं कि उनकी जो लोकेशन है वो कहाँ पे है और वो किस डायरेक्शन में फ्लाई कर रहे हैं। जनरली होता है किस रेडियल में और कितने डिस्टेंस में फ्लाई कर रहे हैं, ये उनको पता होता है। लेकिन जो मैं अनमैंड एयरक्राफ्ट जो ड्रोन्स वगैरह हैं, इनकी इन्फॉर्मेशन ATC के पास नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि ये जो ड्रोन है वो कहाँ पे फ्लाई कर रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि जो ड्रोन है वो कभी भी आके एक मैंड हेलीकॉप्टर या फिर प्लेन के रास्ते में आके उससे कोलाइड कर सकता है। तो सबसे बड़ा खतरा यहीं पे, आप समझ सकते हैं कि आपकी छोटी सी गलती के वजह से एक बड़ा सा एयरक्राफ्ट क्रैश हो सकता है। आपको पता है कई सारे बर्ड स्ट्राइक्स होते हैं, कितने ज़्यादा नुकसान हो जाता है एयरक्राफ्ट्स का। तो इस वजह से ड्रोन्स को आप बिल्कुल हल्के में मत लें। जब भी आप फ्लाइंग करें तो एयरस्पेस की नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वजह से ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अब UTM से होगा ये कि UTM की मदद से जो ATC में जो जो कंट्रोलर है उनको उसकी लोकेशन पता चलेगी कि एग्जैक्टली आपका ये ड्रोन कहाँ पे उड़ रहा है, ताकि वो बाकी जो मैंड एयरक्राफ्ट या जो अनमैंड एयरक्राफ्ट उड़ रहे हैं उनको नोटिफिकेशन मिले कि आपकी जो ड्रोन है वो यहाँ पे उड़ रही है, तो वो उनको पता चलेगा कि एयर स्पेस क्लियर है या नहीं है। जब वो एयर स्पेस क्लियर होता है तब भी वो किसी भी हेलीकॉप्टर या फिर एरोप्लेन्स को लैंडिंग या टेक ऑफ की परमिशन देते हैं। तो आइए समझते हैं कि ये UTM काम कैसे करेगा। जैसा कि आपको पता है ATC की जो <clears throat> कंट्रोल रेंज होती है वो एक सर्टन हाइट और एक सर्टन डिस्टेंस तक होता है। इसी तरह UTM के लिए ग्राउंड से 1000 फीट की ऑल्टीट्यूड तक वो एयर स्पेस डिफाइन किया गया है जो डॉक्यूमेंट के हिसाब से। यहाँ तक इसे इसे लो लेवल एयर स्पेस कहा जाता है और इसे UTM एयर स्पेस भी कहा जाएगा जब ये पॉलिसी लॉन्च होगी। तो अब बात यह है कि ये काम कैसे करेगा। काम कुछ इस तरह से करेगा, जितने भी ड्रोन्स हैं सारे ड्रोन्स में ट्रैकर्स लगाए जाएंगे। इधर वो, क्योंकि आपको पता है ड्रोन्स में ऑलरेडी जीपीएस होते हैं, इधर सॉफ्टवेयर में मॉडिफिकेशन की जाएगी या फिर एक हार्डवेयर मॉड्यूल लगाया जाएगा, जिससे होगा ये कि उसकी जो लाइव लोकेशन है वो UTM सर्वर पे अपलोड होगी और एक, एक सॉफ्टवेयर होगा जिस सॉफ्टवेयर से ATC को ये पता चलेगा कि आपकी जो ड्रोन है वो करेंटली किस लोकेशन पे फ्लाई कर रही है। तो इससे उन्हें ये फ़ायदा होगा कि वो मैंड एयरक्राफ्ट को और अनमैन्ड एयरक्राफ्ट की जो ट्रैफिक है उसे वो मैनेज कर पाएंगे। तो इस तरह से ये सारा चीज़ होगा। अभी देखते हैं कि आगे आने वाले टाइम पे किस तरह से इसे इम्प्लीमेंट किया जाता है, सेम ATC टावर को यूज़ किया जाता है या फिर ड्रोन्स के लिए एक अलग UTM की जो अलग टावर बनाई जाती है, ये तो आने वाले टाइम पे हमें पता चलेगा। अ, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और आप हमारा वेबसाइट Drone School dot in को विज़िट ज़रूर करें, क्योंकि हमारे वहाँ पे कुछ पेड कोर्सेस हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं उस उन कोर्सेज पे तो आप जाके ज़रूर एनरोल करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.